शूरवीर युद्धाओं के लिए जाने जाने वाले रायस्थान प्रदेश में उदैपूर जिले की पंचायद समिती बढ़गाओं से लगबग 22 किलोमेटर उत्तर दिशागी और इस्थित ग्राम पंचायद भूताला में ग्रामीनों वे आसपास के लोगों के सामने अपने मवेश्यों के लिए चारे की वेवस्ता करना एक बहुत बड़ी समश्या हुआ कर दे थी इस समश्या को हल करने के लिए ग्राम पंचायद भूताला में गाटी चौकी स्थान पर बंजर पड़ी भूमी पर 28.80 लाक रुपे की राशी से महत्मा गान्दी नरेगा कन्वर्ज पहडी के चारों और पौधरोपन कर पाइपलाइन बिच्वा कर पंच फल पौधों के लिए पानी की समुचित व्यवस्ता भी की गई हैं। पंच फल पौधरोपन कारिकरम के अंतरगत लीची, संतरा, मींबू, आम, छीकू, बादाम, अमुरूत जैसे बहुगुणकारी पौधे लगाये गये हैं। साथ ही एक चौकिदार भावन भी बनवाय गया है, जिसमें यहाँ पर एक चौकिदार की भी निउक्ति की गई है, जिससे इन सभी की समुचित देखरेग भी आसानी से हो सकेगी। इन सभी कारियों से ग्राम पंचायद भूताला चौकी गहटी का प्रकर्ती और पर्यावन के शेत्र में एक अलग सोरूप दिखाई देने लगा है। और अब यहाँ पहले लोग इस चौकी गहटी पर पैदल नहीं आपाते थे, वहाँ पर अब लोग अपने दो पईया वे चार पईया वहन भी आसानी से ले जा पा रहे हैं। अब यहाँ की ग्रामिंग जनता को अपने मवेशियों के चारे की वेवस्ता के लिए ज़्यादा सोच उचार करने की आवशक्ता नहीं है। यहाँ यह सब समश्या समाप्त होने के साथ साथ यह स्थल एक पिकनिक इस्थल भी बन गया है। यहाँ पर लोग सुबह सुबह टहलने के लिए भी आने लगे हैं जिससे यहाँ पर काफी चहल पैल भी रहने लगी है। इस कारे से यहाँ का हर विक्ति काफी उच्छाईत है। महत्मा गानी नरेगा कि इस महत्वकांग्षी योजना के बाद यहां के रहवासियों ने अपनी प्राकरतिक व्यवस्ता को समझा है और अपनी जीवन शैली को विक्सित भी किया है इसे हूँ प्राकरति के बाद रया हुआ जापे ताध एति आति इंच आतिया हुआ इंख कर दोां को अचे प्राकर अचे का इंब है यह जंगला कोलते हैं अच्छा दरापके यह रोजगारिया खाँ यह पोदर लगाया यह अंबा यह जोपल दारम पहला से यह जंगली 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 भ्यास गया सर्ति इस हारा जोपल रखीत होगीन यह अंपर शर्पन वेंगा शर्पन चावजाद केड़े यह आट रोजगारियन लगया बात यह गास भिया अच्छा पाने की वेस्थाने तो मशीन लगय विदी दुदी बश्टों फड़ पॉड़े पीड़े लाइची ता झाल झाल पताल ना बादा रोजकारी ये पेड़े ये आला आला बनावना अच्छा लंबुन दोपला असब जोगता शोगार भादा शोग दोगता शोगता शोगता है का अधर नहीं है कंगा स्कूधिए उण है कि नगयर्ण के अगार्ण है इब ताला सहाइ वहने गर्टा सहर नंगर पेड़ बिलवाड़ा वाह बताला मासा ये ये रोजग्यारी पान, पैड़को खोदना, पावना, अना अजाप सपए करनी, पड़े फुकी राद पावना लड़ा हुआ प्यात झाल पुरूम सर्पन रियात कमें मोन सिंह सरपन साबको को अमने खड़ा किया अदिवासी बैयाने सबी मिल के फिर हमारोको यहाने कितना काम दिया एक अज़ श्रागा काम दिया गाठा का बिलवाड़ शरागा काम दिया पोड पोड पदे का दिया, टुवेल का काम दिया, और चलाब गा दिया। हमारा बना करें अच्छा काम करुआ है। हम भी कहीं किसके साथ में जूड़ हूँ। नरेगा का में करते नहीं हूँ, पड़ आधी जूड़ हूँ तेया। हमारे ट्वेल भी खुदवाई, पाइपलेन भी टोड़ाई और इबारत भी तो भी काम अच्छा सदराद, पवेट पोदे हमारे आम, सिकु, वदाम, सिंत्रा, सब लगाए, इसे हमारे ग्राम पंचात बुचला के अंदर फाइदा मिलेगा, तो हमारे को या पल पोदे के अं हमारे मों चंदी और हमारे राद दिन एक दोड़ा करता पंचात का, उदिपूर का, यह बात है नहीं हमारे इतनी बात कहूं झाल यूं ही अंदा धुंद पेड कटते रहे तो पयावन का क्या होगा इसे बचाने के लिए हमें भरपूर ब्रक्षारोपन करना होगा महत्मा गांदी नरेगा योजना की अंतरगत ब्रक्षारोपन भरपूर किया जा रहा है प्रप्षारोपन के लिए हमें भरपूर ब्रक्षारोपन का का क्या है मेरा नाम हिरा सिंग है मैं यहीं बुताला गां में रहता हूँ अब यह गाटा गाटा में काम जल रहा है यहां पहले बंजर पूमिन थी यह मंगरा बक्रिये बेंसे चरती थी इसके बाद में सर्बन साफ जो हमारे बने मोहन सिंग जी उन्होंने बहुंडिवाल बनवाई और इने सो डेट सो लोगों को काम दिया और यह पेड़ बोदे जो लाएं फल वाले अजार के करीब हमने आम चिकू मोसमी संत्रा लिची यह सब यह लगाए हैं और पानी की विष्टा कराई है यह जो पेड़ लगे हैं चार पांक साल के बाद फल देने लग जाएंगे इनकम भी होगी कम से कम तो सबके फाइद ही होने वाला इसे यहां से इनकम होगी तो अच्छा काम होगा है कर दो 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 कर खराम पंचायद पुतला पंचाय सम्हें बढ़ घंभ, जिला, उदिपूर। ये आप चो देख रहे हैं ये नरेगा के अंदर जो श्री मत्री कलेक्टर मेडम आननदी बेन के दुवरा ये नरेगा पान रेगा के अंदर काम सीप्रत दिया गया उसमें ये चरागा भूमी पड़ी हुई है ये चरागा भूमी कई भरसों से पड़ी हुई थी यहाँ पर कुछ भी डॉलोमेंट नहीं था यहाँ पर लोगों के अतिक्रमन थे मेरे आने के बाद में हम लोगों ने गाहों के स्वयोग से यहां पर अथिक्रबन हटाया, अथिक्रबन हटाने के बाद में इस जमीन का क्या उप्योग लेवे, ताकि आने वाले पांच साल दस साल में एक गाम का नाम रोशन हो, गाम में कोई अच्छा इंकम सोर्स चलू हो, मेडम ने जो स्विक्रब दी नरेगा के अंदर, यहां से य लोजगार के साथ साथ में ये पड़ी हुई जमीन में हम लोगों ने एक विचार किया, फिर यहां पर अपन कौन सा काम करें कि आने वाले पांच साल दस साल बाद में इस गाउं का नाम को सुन हो, तो हम लोगों ने और मेडम के माधियम से और सर के माधियम से जो शेंक्छ पेड़ के सरके लाएं चिकू के सुप लाएं निम्बू के पेड़ लाएं संत्रा निम्बू, चिकू और लिची इस परकार के सभी परकार के पेड़ इसमें अपन्ने लाएं हमारा यह लक्स है कि आने वाले पासा के अंदर एक काम पंचायत जो है उसमें एक इंकम हो तता सरकार के कि तुछारा जो पेड़ पेसा दिया गया उसको सही तरीके से उसको लगावे ताकि आने वाले पंच सरपन जो भी बने उनको यह मालूम पड़ेगी पानी की बहुत पड़ी समयशा है, हम लोगों ने यहां नीचे के अंदर है, जो पेल मोटर लगा करके यहां उपर एक पानी का टेंग बढ़ा रहे हैं, उस पानी में पानी का टेंग डबल मोटर से लिप्टिम करेंगे, उसके अलावा रिटर लाइन, तीन इंच की रिटर ल पानी मिलता रहे हर एक पानी मिल सके या देखरे के लिए हमारे एक वागवान जी है, उनको भी अपर नियूपर किया है, पूरी बाउंडी के हम बाहर की तरफ आउटर में हमने पांच फीट के एक दीवार बनाई है, उसके उपर भी हमारे यह लक्श है कि आने वाने टाइ पांच पांच फीट की एक टार बंदी पूरी उसको पेक करवेंगे, जिससे कि आने वाले टाइम में कोई पसू या बकरी पेड बकरी या किसी प्रकार का कोई नुक्सान नहीं हो, यह हमारे लक्श है आने वाले टाइम में, तथा यहां सबी लोगों को एक रोजगार मिले है, यह दूसरे धो हम Kunden यूख फूल प्रीट की खेति करेंगे टाकि उसकी पी एक में चैतक को एक इंकम चालू हो, आने वाले एक परेटक इस्तल भी यहां पर आपम बनाने की इस गाओं को एक जाना जा है कर दो कर दो कर दो परिशिद कभी नीरज्य की पंक्तियां हैं है बहुत अंध्यारा आप सूरज निकलना चाहिए जिस तरह से भी हो ये मौसम बदलना चाहिए जीहां मात्मा गांधी नरिगा योजना के बाद ग्राम वासियों का मौसम बदलने लगा है यहां की आब और हवा आब बदलने लगी है जहां की आब बदलने लगी है झाल झाल कर दो कर दो कर दो कर दो